हेलो दोस्तों, फिर से एक और नए bikau jameen की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सर, यह जो ज़मीन आप लोग देख रहे हैं, यह उत्तर प्रदेश राज्य की यह bikau jameen hai. जी हाँ साथियों, उत्तर प्रदेश राज्य की यहाँ पर bikau jameen आ गई है। अगर आप उत्तर प्रदेश राज्य में ज़मीन खरीदना चाहते हैं और कभी से सोच रहे हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य की कोई भी ज़मीन हमें मिल जाए, तो आज हम आप लोगों के लिए उत्तर प्रदेश की सबसे सस्ती और सबसे अच्छी bikau jameen की जानकारी लेकर आए हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को बराबर मिलता रहे। वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ही हौसला मिलता है। चैनल को सब्सक्राइब करने से दोस्तों यह होता है कि अगर हम लाइफ में कभी भी, भी कोई भी bikau jameen का वीडियो बनाते हैं तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाता है। तो चलिए आज की ज़मीन कहां पर है और किस रेट में बिकाऊ है, सारी कुछ जानकारी हम आपको इसी वीडियो में देने वाले हैं। वीडियो को थोड़ा सा भी भगाना मत, अगर आप भगा दोगे तो आपके हाथ से ज़मीन यह निकल जाएगी। फिर आप मुझे मत कहना कि सर मुझे ज़मीन नहीं मिल पाई है या फिर मैं बहुत दिन से प्रयास कर रहा हूँ ज़मीन को ख़रीदने के लिए। तो अगर आप ज़मीन को ख़रीदने के लिए बहुत दिन से प्रयास कर रहे हैं तो दोस्तों आपके कहीं ना कहीं आपको इसमें कुछ आपने गलती की है। अगर आप गलती ना किए होते तो आपको भी ज़मीन मिल जाती। गलती ये करते हो कि आप वीडियो भगा भगा के देखते हो तो जो आपको कहीं कभी कभी हम आपको malik ka mobile number बीच में ही दे देते हैं, तो आप लोग malik ka mobile number नहीं पाते हो तो आप कमेंट करते हो कि सर malik ka mobile number हमें नहीं मिल पाया है। तो चलिए आज का हम वीडियो पूरा ही आज इंट तक आज देख लेना। अगर आप देख लोगे, अगर नहीं पाओगे ज़मीन, तब भी मुझे फिर से कमेंट करके बोल देना कि सर आज मुझे ज़मीन नहीं मिली है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर जो है आपको राज्य उत्तर प्रदेश मिल जाता है, ज़िला जो है आपको लखीमपुर खीरी मिल जाता है। जी हाँ साथियों, लखीमपुर खीरी या ज़मीन के मालिक का ज़िला है। और यहाँ पर बात करें इनकी तहसील के बारे में तो तहसील इसका पलिया है। जी हाँ साथियों, पलिया इसकी तहसील है। मैं आपको एक एक पूरा आपको डिटेल आज हम इसी वीडियो में देंगे, फिर आप यह मत कहना कि सर आपने डिटेल नहीं दिया है। तो आपको बता देता हूँ, पलिया इसकी तहसील है और इसका जो ब्लॉक है, ब्लॉक भी आपको पलिया मिल जाता है। बात करें पलिया की तहसील और ब्लॉक की दूरी यहाँ से, तो यहाँ से तहसील और ब्लॉक की दूरी लगभग 12 किलोमीटर आपको मिल जाता है। जी हाँ साथियों, 12 किलोमीटर आपको तहसील और ब्लॉक मिल जाता है। बात करें यहाँ पर गांव के नाम के बारे में तो गांव का नाम है रूदापुर। जी हाँ साथियों, रूदापुर यहाँ पर आपको गांव का नाम मिल जाता है। यहाँ पर ज़मीन के मालिक का नाम की बात की जाए तो ज़मीन के मालिक का नाम है बृजभूषण। जी हाँ साथियों, बृजभूषण जी की उम्र की अगर बात करें तो लगभग आपको सैंतालीस से अड़तालीस साल इनकी उम्र है। और यह इनकी जो है ज़मीन जो बेच रहे हैं या इनकी।
यह इस ज़मीन को इसलिए बेच रहे हैं क्योंकि इन्हें पैसे की बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। क्योंकि यह इनके अंदर जो है वाल लगा था शरीर के अंदर, तो वाल ख़राब हो चुका है और यह अगर ज़मीन को नहीं बेचेंगे और वाल नहीं लगवाएंगे तो यह जल्द ही डेड कर जाएंगे। तो इसलिए ज़मीन को बेचकर जो है ज़मीन के मालिक अपना वाल लगवाना चाहते हैं। अगर वाल नहीं लगवाएंगे तो यह मर जाएंगे। तो आपको बता दूं कि टोटल ज़मीन इनकी यहाँ पर कितनी है, तो टोटल ज़मीन आपको अट्ठावन बीघा यहाँ पर आपको मिल जाता है। जी हाँ साथियों, अट्ठावन बीघा आपको यहाँ पर ज़मीन टोटल मिल जाती है। बात करें यहाँ पर एक बीघा में कुल कितनी ज़मीन होती है, तो आपको यहाँ पर एक बीघा में आपको बीस बिस्वा टोटल ज़मीन मिल जाता है। आपको एक एक मैं क्लिप समझा रहा हूँ, फिर बाद में यह मत मुझे मत कहना कि सर आपने सही से समझाया नहीं। तो आपको यहाँ पर एक बीघा में बीस बिस्वा मिल जाता है और प्रत्येक बिस्वे में आपको यहाँ पर तेरह सौ पचास स्क्वायर फीट मिलता है। और यहाँ पर बता दूँ बृजभूषण कौन सी बिरादरी से बिलोंग करते हैं, तो बृजभूषण जी जो हैं दुबे जाति से बिलोंग करते हैं, यानी पंडित जाति से। और यहाँ पर बात करें कि बृजभूषण जी जो है इनका कार्य क्या है, तो यह बृजभूषण जी जो हैं पूजा सुनाते हैं। जी हाँ साथियों, पूजा सुनाते हैं। और यहाँ पर जो है इनकी ज़मीन जो है बहुत ही कम कीमत में यह बेच रहे हैं क्योंकि इन्हें पैसे की ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पर इनकी ज़मीन का रेट मैं आपको बता देता हूँ कि किस रेट में यहाँ पर ज़मीन ये बेच रहे हैं। उससे पहले आपको बता दूँ इनके होन इनके खेत में होने वाली कौन-कौन सी फसलें हैं। तो यहाँ पर इनकी खेत में जो है गेहूँ, सरसों अभी बोई गई है। बाकी यहाँ पर धान, आलू, मटर, अरहर सभी प्रकार की फसल हो जाती है, जो कि अभी यह खेत जो आप लोग देख रहे हैं या कोई दूसरा और बो रहा है, जो कि अधिया पर बो रहे हैं मजदूर। तो यहाँ पर आपको बता दूं सोलह हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से इस ज़मीन को बेच रहे हैं। सोलह हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से बेच रहे हैं। अगर इन मालिक से आप संपर्क करना चाहते हैं तो आपको हम डिस्क्रिप्शन में मालिक का मोबाइल नंबर का एक लिंक दे देंगे, तो वहां पर आप उस लिंक पर क्लिक करके मालिक के मोबाइल नंबर पर आप पहुंच सकते हैं। उस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो उसको कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि हम उस पर हमेशा मालिक का मोबाइल नंबर प्रोवाइड कराते रहते हैं। हमें आशा नहीं, पूरा विश्वास है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी और नए लोकेशन की जानकारी लेकर। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे।